नमस्कार डिस्टिक करोली यूटूब चैनल में आपका स्वागत है आज का यह वीडियो उन सभी के लिए है जो अपना खुद का नया आधार सेंटर ओपन करना चाहते हैं या फिर अगर आप पहले से किसी आधार सेंटर पर काम करते हैं आप किसी के आधार एंडॉल्मेंट क जाता है तो यह वीडियो पुरा देखिए तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि गवर्मेंट ने जितने भी आधार मसीन थी प्राइवेट जो चल रही थी सब पे बैन लगा दिया है सबको बंद कर दिया गया है यानि कि गवर्मेंट ने नियम निकाल दिया है कि बिना गवर कि किसी सरकारी अधिकारी द्वारा आपकी मॉनिटरिंग हो सके आपका सुपर विजन हो सके इसके लिए आपको एक फॉरम फिल अप करना पड़ाएगा यह फॉरम आप अपने सूचना पर दोगी कि हैं संचार विबाग की ब्लोग कारेले से ले सकते हैं या फिर इस वीडि है उसका नाम आएगा उसके बाद आप जो भी अधिकारी है उस अधिकारी का नाम आएगा उसका पद आएगा उसका मोबाइल नंबर और लेंड लाइन नंबर जो कंपलसरी है लेंड लाइन नंबर आपको देने हैं उसके बाद इमेल एड्रेस आएगा इसके बाद आपका जो center है उसका working hours आएगा कि आप center पर आपका center कब open होएगा उसका timing आएगी उसके बाद जो operator है उसकी details आएगी उसका नाम, mobile number, email address, आधार number आएगा ये सब बढ़ने के बाद जो आधार operator है उसका आधार operator certificate आएगा उसका pen card आएगा और उसका आधार card आएगा इन सब की copy लगे ध्यान रहे, police verification 6 माह से ज्यादा पुराना नहीं होना चाहिए ये सब forum भरके आपके required documents है ये attach करके आपको इसके बाद आपको किसी राजपत्रित अधिकारी दोबारा sign करवा के ये forum आपको अपने संबंदित ब्लॉक कारेले में जमा करवाना है सूचना प्रदगी की संचा हो जाने के बाद आपको permission दी जाएगी कि आप अपना आधार सेंटर इस राजकी परिश्टर में आप अपना आधार सेंटर खोल सकते हैं चला सकते हैं आधार बना सकते हैं तो इस परकार permission मिलने के बाद अपना आप अपना आधार सेंटर खोल सकते हैं तो ये तो हुआ पर्मिशन लेने का प्रोसेस अब बात करते हैं कि अगर आप पहले से आधर सेटर चलाते हैं आप पर्मिशन ले चुके हैं गवर्मेंट की तब नोर्मली mistakes क्या गरते हैं, जिससे आपका आधार रेजेक्ट होजाता है, enrollment रेजेक्ट होजाता है, तो वो mistakes क्या होती है और इसस फॉर्म के लास्ट में जो डॉकुमेंट्स है जो एड्रेस प्रूफ के लिए डॉकुमेंट्स है वो दे रखे हैं कि आप कौन कौन से डॉकुमेंट्स प्रूफ के लिए लगा सकते हैं और कौन से डॉकुमेंट्स आप अपने आइडेंटी प्रूफ के लिए लगा सकते हैं क इस कारण उनका आधार एंडॉल्मेंट रेजेक्ट हो जाता है जैसे कि किसी ने अपने डेट्व बर्थ प्रूफ के लिए बोटर आईडी कार्ड या रासन कार्ड लगा दिया तो वो सब इन्वैली डॉकुमेंट है यानि कि वो प्रॉपर डॉकुमेंट नहीं है डेट्व बर्थ प्रॉफ के लिए या फिर हो सकता है आप रिलेशन प्रॉफ के लिए या फिर एड्रेस प्रॉफ के लिए आधार किसी का आधार कार्ड लगा दिया तो यह भी इस कारण भी आपका आधार एंडॉल्मेंट रिजेक्ट हो सकता है या कई बार देखा गया है कि डेट् प्रूफ के लिए या फिर रिलेशन प्रूफ के लिए किसी भी ग्राम सरपंच के या सेकेटरी के या स्कूल का सर्टिफिकेट लगा दिया यह सब रिजेक्शन के कारण है और आपको अपना राशनकार या पासपोर्ट जो भी है उसमें उसका आपका नाम एड्रेस और फोट करना होना चाहिए आप पना पैन कार्ड रिलेशन प्रूफ के लिए या एड्रेस प्रूफ के लिए नहीं लगा सकते तो यह कुछ सावदानिया है कुछ यह स्टेप से आपको ध्यान रखनी है यह बाते आपको अपने माइंड में रखनी है उसके बाद आपको एन्रोल करन और कई बार जो most commonly जो mistakes करते हैं operators वो यह है कि कई बार क्या होता है आपने water id card को बिल्कुल poor quality में scan किया है तो वो सब उसमें दिखता नहीं है कि उसका नाम क्या है address किया तो उसका रेजेक्ट हो जाता है या फिर हो सकता है आपने scan तो अच्छे से किया है लेकिन उसका क्यावल back side scan किया तो back side से उसका क्यावल address आएगा जैसे आपने water id card scan किया तो उसका back side scan किया लेकिन front side नहीं किया तो back side में केवल उसका address होता है तो उसका address उसके नाम के साथ कोई relation is stabilized नहीं हो सकता तो इसका और विए reject हो जाता है कई बार क्या होता है कि जो नाम है और एड्रेस है व हो जाता है तो यह सब मिस्टेक्स कॉमनली होने वाली मिस्टेक्स है इनको आप ध्यान में रखिए फिर उसके बाद ही एन्रोल करिए और इनके लिए मैंने आपको बता दिया है कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है वहां से आधार आवेदिन करने वाला जो फ वीडियो देखने के लिए धन्यवाद और इसी तरे की वीडियो देखने के लिए हमारा चनल अभी सब्सक्राइब करें धन्यवाद